नमस्ते दोस्तों कैसे हैं आप उम्मीद है हमें देखने वाले सभी दर्शक खूब मज़े कर रहे हैं आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत सारी गतिविदियां जिसमें अब हम सीखेंगे संख्याओं का घटाव यानि संख्याओं में से घटाना कैसे करते हैं? सबसे पहले हैं हमारे पास सुन्दर से केले और यहाँ पर दिये गए हैं 15 केले उसके बाद कुछ हुआ? क्या हुआ? किसी ने कुछ केले खा लिये और कितने केले खा लिये? कैसे पता करेंगे? बिल्कुल चिलकों को देखकर तो आप चिलके गिनकर बता सकते हैं कि कितने केले खाए गए हैं 15 केले थे और 9 केले खा लिए गए अब कितने केले बचे हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6 बिल्कुल 15 में से 9 केले खा लिए तो बचे 6 केले इसे हम लिख सकते हैं 15 घटा 9 बराबर हुआ 6 बिल्कुल सही इसी तरह से कुछ बक्सों के साथ गिन्ती करते हैं हमारे पास यहां है पूरे 16 बक्से और इन में से हमें हटाने हैं 4 तो 16 में से हमने हटाए एक, दो, तीन, चार अब कितने बचे गिनिये एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा और बारा बिल्कुल, 16 में से चार घटा दिये तो मिले बारा इसी तरह अगला उदाहरन भी कर सकते हैं बारा घटा पांच यानि बारा डब्बों में से पांच डब्बे हटा दिये तो बचे कितने? एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ बिल्कुल सही बारा घटा पांच बराबर हुआ साथ साथियों, अभी हमने घटाया कुछ नीले बक्सों के साथ अब बारी है पीले बक्सों की आईए देखें कौन सी संख्या दी गई है? हमारे पास है चौदा, घटा, साथ यानि चौदा बक्से दिये गए हैं और साथ बक्से घटाने है या जोडने है? हम्, घटाने है तो चौदा में से हटा दिये साथ बक्से और बचे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ यानि चौदा घटा साथ बराबर हुआ साथ आगे देखते हैं सोला घटा च्छे यानि सोला बक्से दिये गए हैं और चे बक्से हटाने हैं तो सोला में से हटा दिये चे बक्से और बचे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नौ, दस, पूरे दस यानि सोला में से छे घटाया तो हमें मिला दस सोला घटा छे बराबर दस अरे, बक्से कहां गए? अब हम सीधी रेखाओं के साथ घटाव करना सीखेंगे पर बच्चों, क्या घटाव करने के लिए कोई भी चित्र बना सकते हैं? सोचिए क्या त्रिकोन बना सकते हैं चोकोर बना सकते हैं एक तारा बना सकते हैं बिल्कुल बना सकते हैं जो भी चित्र आप असानी से बना पाएं उसे बनाइए और जोड़ना या घटाना कीजिए हमने यहाँ पर कुछ सीधी रेखाएं प्रयोग की है और करना है पंद्रा घटा पांच तो हमने पंद्रा सीधी रेखाएं बनाई और हटा दी पांच रेखाएं और बची एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नौ, दस फिर से दस पंद्रा घटा पांच बराबर हुआ दस इसी तरह से सोचिए पंद्रा घटा शून्य कितना होगा? शून्य का मत्दब है आपको कुछ भी नहीं हटाना है यानि पंद्रा चित्रों में से हमने एक भी चित्र नहीं हटाया तो बचे कितने? पंद्रा ही कितना मजेदार है पंद्रा घटा शून्य बराबर पंद्रा आगे देखते हैं सत्रा घटा नौ तो हम सत्रा चित्र बनाएंगे और उन्मे से नौ को हटा देंगे और हमें मिलेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ सत्रा में से हटाए नौ तो हमें मिले आठ बिल्कुल और ये आखरी सवाल तेरा घटा तीन ये हमारे दोस्तों के लिए तो आप तेरा चित्र बनाए तीन को हटा दे और आप इस प्रश्न के हल तक पहुंच जाएंगे और अब एक बार फिर से समय है कूदने का जी हाँ, हम फिर से एक बार चलांग वाला खेल खेल रहे हैं पर हमारे पास यहाँ पर दोस्त हैं कौन? अंजली और रेनू देखते हैं वे क्या कर रहे हैं? अंजली और रेनू कूदने का खेल खेल रही हैं अंजली कहती है रेनू मैं छे से आगे दो कदम कूद रही हूँ साथियों, छे से आगे कूदे दो कदम तो अंजली कहां पहुँची? साथ, आठ बिल्कुल, अंजली पहुँची आठ पर अब देखते हैं रेनू कहा जा रही है? रेनू ने कहा मैं पंदरा से पीछे साथ कदम कूद रही हूँ तो दोस्तों, पंदरा से पीछे यानि उल्टी तरफ लगाएंगे साथ चलांग तो लगाईए चलांग हमारे साथ एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ आरे, रेनू भी पहुँच गई आठ पर तो देखो, वो क्या कह रही है? हम दोनों एक ही स्थान पर पहुँच गए आपने कुछ सोचा? हम्, कितना मजेदार है एक ही संख्या पर पहुँचने के बहुत सारे तरीके हो सकते हैं जैसे अभी आठ पर पहुँचे, छे जमा दो करके और फिर पंद्रा घटा साथ करके इसी तरह आप भी एक संख्या पट्टी अपने घर या मैदान में बनाएं और उस पर कूदने वाला खेल के ले और यह नहीं भूल जाएं कि हमें एक ही संख्या पर पहुँचने के अलग अलग तरीके ढूणने हैं जब आप संख्या पट्टी बनाएंगे और दोस्तों के साथ उस पर कूदेंगे हमें उमीद है बहुत आनंद आएगा हम फिर मिलेंगे और मज़ेदार गती विधियों के साथ तब तक अपना ध्यान रखिए और गिनते रहिए जोडते रहिए घटाते रहिए पढ़ते रहें बढ़ते रहें हसते रहें मुस्कुराते रहें नमस्कार झाल